इस हवा मेहल का निर्मान यहां के मराजा स्वाई परताथ सिंग ने करवाया था जैपूर का जंतर मंतर स्वाई जैसिंग द्वारा 1728-1734 के बीच निर्मित एक खगोली वेद साला है जैपूर खगोली वेद साला जंतर मंतर ऐसा माना जाता है कि इस हवा मेहल का निर्मान यहां के मराजा स्वाई परताथ सिंग ने करवाया था में आपको बता तूँ इसके अंदर जाता तो कुछ नहीं है आपको इसके अंदर जाना पड़ेगा ग्रिन आपको खिड़का देख रही है और वहां का आपको टूर मिलेगा स्वाप नोटिस कर सकते होगा इस हवा मेल का निर्मान महाराजा स्वाई परताथ इसलिए करवाया ताकि वह रोड़ से साइज जुलूस निकले एंड इस दो जिनकी को देख सके ना नोटिस कर सकते हैं एक और लोकेशन आपको जिकाने मे पर डिसाइड करनके आपको दूर मिलेगा है जैपूर का जंतर मंत्र स्वाई जैसिंग द्वारा 1728 से 1734 के बीच निर्मित एक खगोली वेजशाला है यह यूनेशको के विश्व धरोहर सूची में समयलित है इस वेजशाला में 28 परमुक यंत्र है जो समय मापने ग्रहन की भवश्रिवानी करने किसी तारे की गती एंवस्थिती जानने और सोर मंडल के ग्रहों के जिकपा जानने आदी में सहायक है नगन आखों से खगोली वस्थाओं के सोद के लिए बनाया गया है जिन स्थापती और वादी नवाचारों को सामिल किया गया है यह भारत की एतिहासिक वेजशाला हैं सबसे महतपून हैं सबसे व्यापक और सबसे अच्छी तरह से सनक्षी थे जैपूर्ख गोली वेजशाला जंतर मंतर ऐसा माना जाता है कि इसका निर्मान प्रबुद सासक स्वाई जैसिंग दित्ती ने कर वाया था दुनिया की सबसे सटिक पूर्ख आधूनिक वेजशालां में से एक है और ग्रहों और अन्य ब्रह्मांडिये गती वीदियों की समझ में सुधार के लिए जंतर मंतर का निर्मान 1724 ECV में पूरा हुआ था जैपूर के महराजा जैसिंग ने इस वेजशाला का निर्मान कराया था उन्होंने उज्जेन वारानसी और मतूरा में इसी परकार की अन्य वेजशालाओं का निर्मान करवाया था जंतर मंतर 19 खोकोल लिपकन्नों का एक संग्रह है जिसे राजस्थान के जैपूर के संस्थापक राजपूत राजा स्वाई जैसिंग ने बनवाया था जंतर मंतर यंतर मंतर का अपवरंत रुप है इसे प्राचिन भारत में वेजशाला कहा जाता है और इसे अंग्रेजी में अब्जरवेटरी कहते हैं